Hello friends, welcome back to asset builder YouTube channel. और आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि मैं यहाँ पे एक यूनिक स्ट्रेटेजी लेके आया हूँ जो शायद आपने कभी भी सुनी नहीं होगी। ये स्ट्रेटेजी की हेल्प से आप कंसिस्टेंटली मार्केट के अंदर पैसे कमा सकते हैं। अब यहाँ पे इस स्ट्रेटेजी का जो डिजाइनिंग किया है वो इस हिसाब से किया है कि यहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम आपके सोल्व हो जाते हैं। तो अगर हम बेसिक प्रॉब्लम की बात करें तो सबसे पहले कि जब भी आप कोई शेयर बाय करते हैं तो तुरंत ही वो शेयर जनरली नीचे जाना चालू हो जाता है। मतलब कि most of the retail public को एक्सपीरियंस है कि जब भी वो शेयर बाय करते हैं तब भी वो नीचे जाना चालू करता है, या फिर जब भी वो प्रॉफिट बुक करते हैं वहाँ से वो फर्दर बहुत ही ज़्यादा रैली कर जाता है। तो ये जो बेसिक प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। दूसरी एक चीज़ है कि जनरली मार्केट आपको इस तरह से ट्रेंडिंग दिखेगी, डाउन ट्रेंड में दिखेगी या फिर साइडवेज दिखेगी, ठीक है। तो जब भी मार्केट ट्रेंडिंग में होते हैं तब भी ऐसा नहीं है कि ये कंटिन्यूसली इस तरह से ट्रेंड करेगी, उसमें भी ये अप मूवमेंट आएगा, फिर डाउन मूवमेंट, फिर अप मूवमेंट, डाउन मूवमेंट, इस तरह से जिग जैग मूवमेंट आता है। सिमिलरली डाउन मूवमेंट में भी इस तरह से जिग जैग मूवमेंट आता है। और अगर मार्केट साइडवेज भी रहता है तो उस टाइम पे भी इस तरह से मूवमेंट आता है। तो ये जो स्ट्रेटेजी है उसमें ये सारी जो मूवमेंट है वो जनरली कैप्चर हो जाती है और आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी मार्केट साइडवेज में चला जाता है तो आपकी जो swing trading की स्ट्रेटेजी है वो जनरली आपको रिटर्न बना के नहीं देती और आपका जो फंड है वो वहाँ पे आइडियली पड़ा रहता है और आपको उसके ऊपर कोई रिटर्न नहीं मिलता। और सामने अगर आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव है तो आपकी साइकोलॉजी भी इम्पेक्ट होती है। तो ये सारे जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम को ऑब्जर्वेशन करते हुए एक यूनिक स्ट्रेटेजी डिजाइन की है। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन ध्यान से आप सुनिए कि स्ट्रेटेजी कैसे काम करती है। मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल के जरिए भी दिखाऊंगा किस तरह से आपको ये स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट करनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक Disclaimer है कि यहाँ पे जो भी स्टॉक मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा वो मेरा कोई भी बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं रहेगा। मेरा सिर्फ पर्पज़ यही है कि आप किस तरह से ये, अ, स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट कर सकते हैं प्रैक्टिकली, वो समझाना रहेगा। सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ चीज़ें जाननी जरूरी है कि जनरली लोग जब स्ट्रेटेजी के नाम सुनते हैं तब उनके माइंड में आता है इंडिकेटर। तो यहाँ पे कोई भी इंडिकेटर का मैंने यूज़ नहीं किया है। दूसरा है कि यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत बेसिक फंडामेंटल एंड फाइनेंशियल समझना ज़रूरी है। आपको अगर फंडामेंटल एंड फाइनेंशियल इतना ज़्यादा समझ में नहीं आता है तो आप धीरे-धीरे सीख भी सकते हो और मेरे चैनल पे भी काफ़ी सारे वीडियो है, वहाँ से भी आप धीरे-धीरे ये चीज़ लर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिक फंडामेंटल है, आपको बहुत ही ज़्यादा डीप डाउन, अ, पता होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको बेसिक या फिर थोड़ा बहुत डिटेल में अगर पता हो तो आपके लिए बेटर रहेगा। तीसरी चीज़ कि जब भी हम स्ट्रेटेजी की बात करते हैं तो हमारे माइंड में future and option की स्ट्रेटेजी माइंड में आती है, लेकिन ये जो स्ट्रेटेजी है वो प्योरली कैश इक्विटी मार्केट की स्ट्रेटेजी है। मतलब कि यहाँ पे आपको पोजिशनल कैश मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना है और स्ट्रेटेजी वाइज आपको एग्जीक्यूशन करना है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे जो रिस्क है वो नेग्लिजिबल है future and option के कंपैरिजन में, लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ रिस्क तो रह जाता है, क्योंकि जब भी आप शेयर मार्केट में काम करते हैं तो वहाँ पे कोई ना कोई रिस्क तो रहता ही है। तो अगर आपने स्टॉक सिलेक्शन में गलती कर दी या फिर आपका रिस्क मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं रहा, मतलब कि कोई एक शेयर में आपने ज़्यादा इन्वेस्ट कर दिया, तो भी आपकी ये जो स्ट्रेटेजी है वो मे भी आपको थोड़ा सा कम रिटर्न या फिर नेगेटिव रिटर्न दे सकती है। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए। वैसे जो रिस्क फैक्टर मैंने काफ़ी अच्छी तरह से कवर कर लिया है, लेकिन फिर भी अगर आप एग्जीक्यूशन में गलती करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क रहता है। अब यहाँ पे हम कैश मार्केट में काम कर रहे हैं तो रिस्क का मतलब यही है कि आपका जो शेयर है वो मे भी हो सकता है कि एक दो तीन साल तक वो फिफ्टी परसेंट जितना आपको नेगेटिव दिखाई दे, लेकिन कभी ना कभी अगर अच्छी कंपनी होगी और रिजल्ट भी अच्छे आ रहे तो कहीं ना कहीं वो ऊपर आएगा ही और आपका जो रिटर्न है वो बना के देगा। अब स्ट्रेटेजी हम यहाँ पे तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले हम स्टॉक सिलेक्शन देखेंगे कि आपको स्टॉक सिलेक्शन किस तरह से करना है। दूसरा हम देखेंगे कि आपके पास जो कैपिटल है उसका यूटिलाइजेशन कैसे करना है और रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है। एंड तीसरा है कि स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूशन कैसे करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्टॉक सिलेक्शन। तो स्टॉक सिलेक्शन में हमें यहाँ पे फंडामेंटली गुड स्टॉक्स ही सिलेक्ट करने हैं। अब यहाँ पे सबसे पहला जो पैरामीटर है वो कि गुड बिजनेस होना चाहिए। अब गुड बिजनेस का मतलब है कि एटलीस्ट वो बिजनेस आपको प्रॉफिट कमा के दे और आपको थोड़ी बहुत समझ होनी चाहिए वो बिजनेस की, और हो सके तो बहुत ही ज़्यादा साइक्लिक स्टॉक आप मत लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि बहुत ही लंबे टाइम तक वो कंसोलिडेट करे। अब यहाँ पे स्ट्रेटेजी में मैंने डिस्कस किया है कि कंसोलिडेशन में भी आप पैसे कमा सकते हैं, लेकिन फिर भी हो सके तो आप बहुत ही ज़्यादा साइक्लिक बिहेवियर वाले स्टॉक सिलेक्ट ना करें। दूसरा है कि प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होनी चाहिए, मतलब कि आरओसी है वो अगर 15 परसेंट से ज़्यादा है तो आपके लिए बेटर है, और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.5 परसेंट से कम है, मतलब कि कंपनी का जो बोरोइंग है वो इक्विटी से 50 परसेंट से कम होना चाहिए, मतलब कंपनी का जो लोन है वो 50 परसेंट से कम होना चाहिए। ठीक है, तो ये बेसिक क्राइटेरिया है। अब हो सकता है कि कुछ कंपनियां जो है वो टर्न अराउंड कंडीशन में रहती है, तो मे बी ये पैरामीटर मैच ना करे, लेकिन वहाँ पे फिर आपको बिजनेस की समझ होनी ज़रूरी है। अगर ये दो पैरामीटर मैच नहीं कर रहे तो वहाँ पे बिजनेस अच्छा होना चाहिए और उसकी बैलेंस शीट में भी दम होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ थोड़ा सा डिस्क्रिशनरी है क्योंकि यहाँ पे आपको फंडामेंटल थोड़ा समझना ज़रूरी है। दूसरी एक चीज़ कि यहाँ पे हम जो स्ट्रेटेजी अप्लाई करेंगे वो हो सकता है कि आपके पास कैपिटल कम हो। अगर आपके पास कैपिटल कम है तो यहाँ पे आप जो भी स्टॉक सिलेक्ट करेंगे उसकी प्राइस जो है वो जितनी कम रहेगी उतना आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि ज़्यादा प्राइस वाला स्टॉक सिलेक्ट करेंगे तो मे बी इस स्ट्रेटेजी में सही से वो एग्जीक्यूट ना कर पाए। तो यहाँ पे मैंने लेस देन थाउजेंड लिया है थ्री लाख कैपिटल के लिए। अगर मान लीजिए कि आपके पास 1.5 लाख कैपिटल है तो यहाँ पे आपका जो स्टॉक प्राइस का क्राइटेरिया वो लेस देन 500 हो जाता है। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आपके पास थ्री लाख से नीचे का अमाउंट है तो ये स्ट्रेटेजी आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल होगी, तो वहाँ पे फिर जो नंबर ऑफ स्टॉक है वो आपको कम करना पड़ेगा। तो मैं जिस तरह से आपको स्ट्रेटेजी सिखाऊंगा उस तरह से आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सिमिलरली अगर मान लीजिए कि आपके पास 1.5 लाख का कैपिटल है तो यहाँ पे लेस देन 500 की ज़रूरत नहीं है, आप लेस देन 1000 वाले स्टॉक ही सिलेक्ट करिए।
और वहाँ पे जो नंबर ऑफ़ स्टॉक है वो आप कम कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ़ स्टॉक मैंने रखे है वो रखे है टेन, मतलब मिनिमम आपको टेन स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग स्टॉक में आपका प्रॉफिट बुकिंग होगा और यहाँ पे अलग अलग स्टॉक में आपका फिर से इन्वेस्टमेंट होगा। तो जो मनी है वो एक स्टॉक से दूसरे स्टॉक में इस तरह से रोटेट हो गए, ठीक है। तो हो सकता है कि अगर नंबर ऑफ स्टॉक फाइव है तो यहाँ पे जो रोटेशन है वो थोड़ा रिजिड हो जाए और आप सही से रोटेट ना कर पाए। अब तीसरा जो क्राइटेरिया है वो है चार्ट पैटर्न। तो हमें यहाँ पे जनरली कप विथ हैंडल या फिर reverse head and shoulder pattern, ठीक है, ये दो पैटर्न के बेस पे अच्छे पोटेंशियल स्टॉक ढूंढ के अगर उनमें अपसाइड पोटेंशियल ज़्यादा है और डाउन साइड रिस्क है वो थोड़ा सा कम है, तो उस टाइप के अगर हम स्टॉक सिलेक्ट करेंगे वो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अब बात आती है कैपिटल यूटिलाइजेशन कैसे करना है। तो मान लीजिए कि आपके पास तीन लाख रुपए का कैपिटल है, ठीक है, हमें दस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना है। अब यहाँ पे मिनिमम जो क्राइटेरिया है वो है बीस हज़ार रुपये पर स्टॉक। तो एक स्टॉक के अंदर आपको बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना ही है। तो अगर आप दस स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका दो लाख रुपये का कैपिटल यूज़ हो गया और बाकी का जो एक लाख रुपए का कैपिटल है वो आपको कैश में आपके अकाउंट में रखना है, ठीक है। अब ये जो एक लाख रुपए का कैपिटल है वो आपको स्ट्रेटेजी फुलफिल करने में हेल्प करेगा। तो स्ट्रेटेजी जब हम आगे देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि एक लाख रुपए का क्या करना है, ठीक है। और दूसरा एक चीज़ कि यहाँ पे आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं स्टॉक में वो सभी में इक्वली करना है। ऐसा नहीं है कि अच्छे स्टॉक में ज़्यादा कर दिया और थोड़ा आपको ख़राब लग रहा है उसमें थोड़ा सा कम किया। आपको यहाँ पे हर एक दस स्टॉक में वन टू थ्री फोर इस तरह से दस स्टॉक लिए तो सब में बीस बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना है। तो आई होप कि आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई है। अभी हम जाते हैं एग्जीक्यूशन वाला पार्ट पे। तो एग्जीक्यूशन में जैसे मैंने बताया कि आपको अपने दस स्टॉक का बास्केट रेडी रखना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपको फॉर एग्जांपल दस स्टॉक के नाम दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे मैं जो भी आपको स्टॉक दिखा रहा हूँ वो मेरा कोई भी बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, मैंने स्ट्रेटेजी समझाने के लिए सारे स्टॉक लिए हैं। तो वैसे बेसिकली ये फंडामेंटली थोड़े से अच्छे और मुझे लग रहा है कि इसमें अपसाइड पोटेंशियल है, लेकिन फिर भी आप अपना ड्यू डिलीजेंस कर लीजिए। तो सबसे पहला है JPPOWER, दूसरा है IEX, तीसरा है अतुल ऑटो, चौथा है SHARDACORP, पांचवा है VGAURD, सिक्स है टाइम टेक्नोप्लास्ट। तो हम टाइम टेक्नोप्लास्ट का एग्जांपल लेंगे क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास चल रही है, तो कैलकुलेशन में थोड़ा सा आसानी रहेगा, तो हम इसका एग्जांपल लेंगे। फिर नेक्स्ट है TV18, उसके बाद है YESBANK, उसके बाद है NAM India, Nippon India asset management, and last है VAIBHAVGLOBAL. अब देखिए हो सकता है कि यहाँ पे कुछ जो स्टॉक है वो ट्रेंडिंग कर रहे हो, कुछ स्टॉक है वो बहुत ही ज़्यादा साइडवेज हो, बहुत ही ज़्यादा डाउन होके इस तरह से एक कंसोलिडेशन फेज में हो, और हो सकता है कि कुछ स्टॉक है वो बहुत ही ज़्यादा रैली करके फिर बहुत ही ज़्यादा अभी डाउनवर्ड मूवमेंट में हो, ठीक है। लेकिन ये चीज़ों से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
और यहाँ पे मुझे लगता है कि 10 स्टॉक ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है compare to down side risk, ठीक है। तो इसीलिए मैंने 10 स्टॉक सिलेक्ट किए। तो यहाँ पे हम टाइम टेक्नोप्लास्ट का एक बार एग्जांपल लेते हैं और सबसे पहले समझ लेते हैं इसका बिजनेस के ये मैंने क्यों सिलेक्ट किया है। यहाँ पे कंपनी का जो मार्केट कैप है 2000 करोड़ का है और कंपनी का पी 10 का है, मतलब कि बहुत ही अंडर वैल्यूड कंपनी है। और यहाँ पे R O C R O E भी ठीक ठाक है, 12 का आर ओ सी है और आर ओ ई 10 का है, ठीक है। अब जो क्राइटेरिया है उसके हिसाब से थोड़ा सा कम है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि बुक वैल्यू के हिसाब से ये थोड़ी सी डाउन साइड चल रही है और यहाँ पे कंपनी में फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट थोड़ा सा अच्छा है, तो इसीलिए मैंने कंपनी सिलेक्ट की है। तो यहाँ पे जो फंडामेंटल एंड फाइनेंशियल जो बेसिस दिखा है वो थोड़ा सा डिस्क्रिशनरी है। आप चाहे तो यहाँ पे आर ओ सी 15 के ऊपर ही हो और डेट टू इक्विटी रेशियो कम हो ऐसी कंपनी ले सकते हैं। तो जनरली मैं डेट टू इक्विटी कम हो ऐसी कंपनी प्रीफर करता हूँ, भले वो टर्न अराउंड कंपनी हो, लेकिन उसमें डेट कम हो वो सबसे पहला क्राइटेरिया। तो यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो वाला जो क्राइटेरिया वो मैच कर रहा है। अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे ऑलरेडी एक reverse head and shoulder pattern बना था और उसका टारगेट भी अचीव हो चुका है। मैंने ऑलरेडी ये जो पैटर्न है उसके बेस पे यहाँ पे मैंने पोजीशन बनाई थी और यहाँ पे प्रॉफिट भी बुक कर लिया है, ठीक है। तो ये मेरा Disclaimer है, वन वन सिक्स पे मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया है। अभी मैं फिर से यहाँ पे वेट कर रहा हूँ कि यहाँ से कंपनी ने मूवमेंट लेना चालू किया था, तो अगर 80 के आसपास आता है तो मैं फिर से अब मेरा पोजिशनल ट्रेड लूँगा, लेकिन पोजिशनल ट्रेड का इस स्ट्रेटेजी से कुछ लेना देना नहीं है। तो इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई। अभी हम जाते हैं एग्जीक्यूशन पार्ट में कि एक्चुअल में स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट कैसे करनी। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आज से ही आप ये स्ट्रेटेजी चालू कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट कर देने हैं। तो अभी आपके पोर्टफोलियो में कितने शेयर्स आएंगे, तो अगर हम twenty thousand divide by ninety करेंगे तो आपको यहाँ पे क्वान्टिटी बाय करनी है टू टू थ्री, ठीक है। तो आप two two three quantity buy कर लेंगे तो आपके अकाउंट में दिखाएगा टू टू थ्री क्वान्टिटी और करंट जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो twenty thousand plus current market price से हिसाब से जो आपका आ, दिख पोर्टफोलियो दिखाएगा वो भी ट्वेंटी थाउजेंड का होगा, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे मैंने टेन परसेंट का कैप रखा है, ठीक है। टेन परसेंट का कैप मतलब कि ट्वेंटी थाउजेंड का आपका जो अमाउंट है, अगर मान लीजिए कि यहाँ से प्राइस अपसाइड मूव करता है तो आपका twenty thousand twenty two thousand बन जाएगा। अगर डाउन साइड मूव करता है तो आपका ट्वेंटी थाउजेंड एटीन थाउजेंड बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो अपर या डाउन साइड आपका एटीन थाउजेंड या ट्वेंटी टू थाउजेंड बन जाता है, तब आपको क्या करना है कि यहाँ इसमें फर्दर आपको दो हज़ार रुपये का इन्वेस्ट करना है, या फिर अगर अप साइड जाए तो वहाँ से दो हज़ार रुपये का आपको प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है। सिंपल है। तो मान लीजिए कि यहाँ से दस परसेंट ऊपर गया, मतलब कि ये जो शेयर की प्राइस है वो नाइन्टी नाइन होगी, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना है दो हज़ार रुपये का। तो यहाँ पे मैं अगर अप्रोक्सीमेटली इसको सौ रुपये कंसिडर करूँ तो दो हज़ार रुपये में आपके ट्वेंटी क्वान्टिटी सोल्ड कर देनी है, ठीक है। अभी आपके पास क्वांटिटी कितनी बच जाएगी, two zero three quantity. Okay, similarly अगर डाउन साइड मूवमेंट आती है तो यहाँ पे शेयर प्राइस आ जाएगी एटी वन रुपीज़, और एटी वन रुपीज़ अगर शेयर प्राइस आ जाती है तो आपको यहाँ पे फर्दर एटी वन रुपीज़ पे टू थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करना है। तो यहाँ पे मैं टू थाउजेंड के हिसाब से कैलकुलेट करूँ तो two thousand rupees divide by eighty one का प्राइस है। तो यहाँ पे आप फर्दर ट्वेंटी फोर या फिर ट्वेंटी फाइव क्वान्टिटी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर शेयर प्राइस डाउन जाती है तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर क्वान्टिटी ऐड करनी है, मतलब कि टू थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे फर्दर इन्वेस्टमेंट करना है। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम अगर मान लीजिए कि बैक टेस्टिंग करके थोड़ा सा देखते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से स्ट्रेटेजी समझ में आ जाए। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने यहाँ पे सौ रुपये की प्राइस पे बाय किया था, ठीक है। बेसिकली आपको क्या करना है, जब भी आप बाय करते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपने सौ रुपये में यहाँ पे बाय किया था, ठीक है। अब यहाँ पे बाय किया तो कितना क्वांटिटी आएगा, ट्वेंटी थाउजेंड में टू हंड्रेड क्वांटिटी। ये है करंट मार्केट प्राइस, ठीक है। आपको तुरंत ही जीटीटी लगा देना है, सेल का प्लस जीटीटी लगाना है बाय का, मतलब कि दो जीटीटी लगाने हैं। पहला जीटीटी जो आपका सेल का रहेगा वो एक सौ दस रुपये पे आपको कितनी क्वांटिटी सेल करनी है, फॉर एग्जांपल ट्वेंटी क्वांटिटी। मैंने जैसे दिखाया है कि दो हज़ार रुपये का ही प्रॉफिट बुक होना चाहिए, तो यहाँ पे नाइनटीन क्वांटिटी आएगी, लेकिन मैं यहाँ पे ईजीनेस के लिए ट्वेंटी ले लेता हूँ। सिमिलरली जब ये जो शेयर प्राइस है करंट मार्केट प्राइस वो अगर नाइन्टी जाती है तो आपको नाइन्टी का जीटीटी लगाना है, तो वहाँ पे आपको क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। तो जब आप बाय करेंगे तो आपको ज़्यादा क्वांटिटी मिलेगी और सेल करेंगे तो आपका प्रॉफिट ज़्यादा बुक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने सौ रुपये पे बाय किया, यहाँ पे आपने एक सौ दस रुपये पे सेल कर दिया, ठीक है। तो आपका प्रॉफिट बुकिंग हो गया दो हज़ार रुपये। फिर वापस से शेयर यहाँ से नीचे आना चालू हुआ तो वापस से आपने यहाँ पे बाय कर लिया, तो यहाँ पे आपको वापस बाय करना है सौ रुपये पे, ठीक है। वापस से आपने जो एक सौ दस पे बीस क्वान्टिटी सेल की थी तो यहाँ पे आपको बाईस क्वान्टिटी बाय कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली आपको जो ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट है वो मेंटेन करना है। अगर मान लीजिए कि अमाउंट बढ़ जाता है तो आपको वहाँ से थोड़ा सा निकाल लेना है, अगर वो अमाउंट कम हो जाता है तो आपको वहाँ पे थोड़ा सा अमाउंट एंटर कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से करते जाना है। तो यहाँ पे बाय किया, फिर यहाँ सेल किया, फिर फर्दर नीचे आया तो यहाँ पे फिर से बाय किया, फिर ऊपर गया तो यहाँ पे सेल किया, फिर यहाँ पे बाय किया, फिर यहाँ पे सेल किया, फिर दूसरी बार यहाँ ऊपर गया, मतलब यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो ट्वेंटी के का था, यहाँ पे हो गया ट्वेंटी टू के, तो आपने यहाँ से दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट बुक कर लिया, तो फिर से यहाँ पे बीस हज़ार रुपये हो गया। तो फिर वापस यहाँ पे जब ट्वेंटी थाउजेंड से फर्दर टेन परसेंट ऊपर जाएगा तो यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो वापस से ट्वेंटी टू थाउजेंड हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट बुक कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ से नीचे आएगा तो ये जो बीस हज़ार रुपये वापस से आपके एटीन थाउजेंड बन जाएंगे। तो यहाँ पे फिर से आपको दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने, फिर फर्दर नीचे आए तो यहाँ पे फिर से आपको दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने, फिर ऊपर गए तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना है, फिर नीचे गया तो फिर यहाँ पे आपको फर्दर दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना है। अब मान लीजिए कि हो सकता है कि कोई शेयर जो है वो दस परसेंट अप ना जाए और फाइव परसेंट ही अप जाए और नीचे ऐसे चलता ही जाता है, ठीक है। तो आप कब तक इसमें इन्वेस्ट करते रहेंगे? तो मान लीजिए अब आपने यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किए थे, अब यहाँ पे दो हज़ार रुपये डाले, यहाँ पे दो हज़ार डाले, यहाँ पे दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए, यहाँ पे दो हज़ार इन्वेस्ट किए, तो ऐसा आपको तब तक करना है जब तक आपका इन्वेस्टेड अमाउंट थर्टी थाउजेंड हो जाए, ठीक है। उसके बाद आपको फर्दर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो यहाँ पे सीधा सा मतलब है कि ऐसा तभी होगा जब आपका स्टॉक जो है वो फिफ्टी परसेंट डाउन साइड चला जाए, ठीक है। अब कोई शेयर फिफ्टी परसेंट डाउन साइड चला जाए उसका मतलब है कि मे बी उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है या फिर वो एक बड़े कंसोलिडेशन में चला गया। तो ये दोनों केस में हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जनरली कोई भी शेयर जब डाउन साइड मूवमेंट भी दिखाता है तब उसमें बीच बीच में अप साइड मूवमेंट भी आती है, तो हमारा वहाँ पे प्रॉफिट बुक होता रहता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि फिफ्टी परसेंट डाउन जाके फिर वो शेयर वहाँ पे एक रेंज में घूम गया, तो वहाँ पर भी आप टेन परसेंट का प्रॉफिट कंटिन्यूसली बुकिंग कर सकते हैं। जैसे हमने देखा कि यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज था, तो यहाँ पे आप कंटिन्यूसली अप डाउन में प्रॉफिट बुक करते रहते थे, तो सिमिलरली वहाँ पर भी आपका प्रॉफिट बुक होता रहेगा। अब ये तो हो गई डाउन साइड की बात। अप साइड में प्रॉफिट तब कब तक बुक करना है? तो अप साइड में आपने मान लीजिए कि यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट एंटर किया था। अगर मैं इस तरह से मान लेता हूँ कि शेयर कंटिन्यूसली मूव कर रहा है, आपने यहाँ पे दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार इस तरह से प्रॉफिट बुक करते गए, ठीक है। अब मान लीजिए कि एक टाइम ऐसा आएगा कि आप ये जो दो हज़ार रुपये दस बार अगर निकाल लेंगे तो आपका जो टोटल प्रॉफिट बुकिंग है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ हो जाएगा। मतलब कि आपका जो इनिशियल इन्वेस्टेड अमाउंट है वो तो वैसा ही का वैसा ही रहेगा, प्लस आपने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिए, मतलब कि आपके पास अभी जो शेयर पड़े हैं वो फ्री हो गए। तो ये हो गई स्ट्रेटेजी की बात। अभी आपको क्या करना है कि जितना भी आपका प्रॉफिट बुकिंग होता है बाय सेल बाय सेल, वो सबका हिसाब रखना है। तो फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड इन्वेस्ट किए थे, अभी आपका टू थाउजेंड का प्रॉफिट बुक हुआ, तो आपको हिसाब लगाना है कि इस पर्टिकुलर शेयर में मेरे कितने रुपए इन्वेस्ट है और वहाँ पे कितना प्रॉफिट बुक हुआ। जो आपको छोटे-छोटे अप डाउन मिलते हैं वहाँ पे आपका जो प्रॉफिट बुकिंग होगा वो टेन परसेंट का टेन परसेंट होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप ट्वेंटी थाउजेंड का ten percent two thousand rupees का ही प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, तो हर एक अप्स डाउन में आपका जो प्रॉफिट बुकिंग है वो वन परसेंट होगा, ठीक है। तो जितने आपको अप डाउन मिलेंगे उतने परसेंट का आपका रिटर्न बनता जाएगा। तो यहाँ पे मान लीजिए कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार बना तो यहाँ पे फाइव परसेंट का आपका प्रॉफिट बुकिंग हो गया। अब मान लीजिए कोई यहाँ पे बाय करके बैठ गया होता तो यहाँ पे उसका रिटर्न जीरो होता, लेकिन आपका जो रिटर्न है वो फाइव परसेंट है। तो ये चीज़ का हिसाब आपको रखना पड़ेगा और हिसाब किताब कैसे रखना है उसका मैं एक एक्सेल में आपको फर्दर दूसरे वीडियो में समझाऊंगा कि किस तरह से ये जो स्ट्रेटेजी है उसका आप एक अकाउंटिंग रख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ तक तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई, लेकिन यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें है कि मान लीजिए कि अगर मार्केट डाउन जाएगा, आपने जो टेन स्टॉक में इन्वेस्ट किया है वो हो सकता है कि दसों के दस स्टॉक इस तरह से डाउन साइड मूवमेंट दिखाए। ठीक है, तो हमने जो एक लाख रुपए स्पेयर रखे है उसमें से फर्दर इसमें दो दो हज़ार रुपये करके हो सकता है कि पाँच बार लग जाए। तो अगर पाँच बार इस सब में आपके पूरा फंड में लग जाते हैं तो यहाँ पे आपका total investment three lakh block हो गया। ठीक है, उसके बाद आप फर्दर कुछ भी नहीं कर सकते, तो, तो सिर्फ और सिर्फ आपको वहाँ पे होल्ड करना है। ठीक है, और जब रिवर्स डायरेक्शन आएगा तब आपके पास वहाँ पे फर्दर लिक्विडिटी आएगा और आपका जो दो दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट बना वो फिर से आपके पास कैश के तौर पे अकाउंट में आ जाएंगे। तो यहाँ पे ब्यूटी ये है कि जब मार्केट डाउन जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका जो फंड है वो इक्विटी में ट्रांसफ़र हो जाएगा और जब मार्केट अप जाएगा तब ऑटोमेटिकली आपका फंड जो है वो लिक्विड हो जाएगा, मतलब कि कैश के रूप में ट्रांसफ़र हो जाएगा। और जब आपके पास फर्दर अपॉर्चुनिटी आएगी तो फर्दर आप ये फंड को यहाँ पे डिप्लॉय कर सकते हैं। अब ये स्ट्रेटेजी तो आपको समझ में आ गई, लेकिन एक्चुअल में प्रैक्टिकली आपको कैसे इंप्लीमेंट करना है, तो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आप कोई एक स्टॉक में इस तरह से करिए, फिर दूसरा स्टॉक करिए, फिर तीसरा स्टॉक करिए। इस तरह से आप पूरा दस स्टॉक में स्ट्रेटेजी में जो आप पैसा डिप्लॉय करना चाहते हैं वो पूरा तीन लाख रुपए का अमाउंट डिप्लॉय कर दीजिए। ठीक है, अब तीन लाख रुपए का मतलब है कि यहाँ पे दो लाख रुपए आपको इन्वेस्ट करने हैं और एक लाख रुपए आपको वहाँ पे जो हम अप डाउन अप डाउन में यूज़ करते हैं वो एक लाख रुपए वहाँ पे आपके पास कैश होने ज़रूरी है। अगर आप चाहे तो इसमें से फिफ्टी परसेंट अमाउंट आप लिक्विड फंड में इन्वेस्ट कर दिए और जब ज़रूरत पड़े तब वहाँ से आप निकाल लीजिए। ठीक है, और बाकी के फिफ्टी परसेंट है वो आप कैश में ही आप अपने Zerodha वाले अकाउंट में रखिए। ठीक है, अब मान लीजिए कि आपके पास दस स्टॉक हो गए, अभी आपको क्या करना है, अभी आपको डेली सिर्फ और सिर्फ क्या करना है कि एक बार देख लेना है कि मेरे पोर्टफोलियो में कोई बीस हज़ार रुपये वाला स्टॉक है वो बाईस हज़ार हुआ या फिर एटीन थाउजेंड हुआ, तो वहाँ पे मुझे फर्दर एंट्री करना है या फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है। ठीक है, तो अगर आप ये चीज़ को ऑटोमेटिक करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे आप जीटीटी लगा के ही रखिए ताकि आप एंड ऑफ द डे भी ये चीज़ कर सकते हैं। अगर आप जॉब कर रहे तो आप शाम को आके एक बार चेक कर लीजिए कि प्रॉफिट बुकिंग हुआ है कि नहीं हुआ। अगर प्रॉफिट बुकिंग हुआ है तो फर्दर वहाँ पे अपना जीटीटी जो है वो रिवाइज कर दीजिए। तो I hope कि यहाँ पे मैंने जो स्ट्रेटेजी समझाई वो आपको पूरी समझ में आ गई होगी। अगर यहाँ पे फिर भी कोई क्वेश्चन है तो यहाँ पे मैं एक फॉलोअप वीडियो भी बनाऊंगा जिससे आपके जो क्वेश्चन है वो कवर हो जाए। अब मेरे माइंड में जितने भी पॉइंट थे वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए। अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ नीचे comment सेक्शन में बताइए, ताकि नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊँ फॉलोअप वीडियो तब ये सारे जो क्वेश्चन है उसको कवर कर लूँ और ये जो स्ट्रेटेजी है वो आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आ जाए और आप ज़्यादा अच्छी तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए कि यहाँ पे जो भी स्टॉक मैंने डिस्कस किए वो ऑनलाइन ओनली educational पर्पज़ के लिए किए है। यहाँ पे मेरा कोई भी बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपना पोर्टफोलियो अपने आप से बना सकते हैं या फिर आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले सकते हैं। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको स्ट्रेटेजी पसंद आई और आपको लगता है कि इसमें पोटेंशियल है तो ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। एंड लास्ट में इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।